बिलासपूर जिले की आधी सीटों में बिजेपी के प्रत्याशी बदले जा सकते हैं चत्यसगर में विधान सभा चुनाओं से पहले उठापटक की राजनीती तेज हो रही है इन सब के बीच बिजेपी उमीद्वारों को दूसरी लिस्ट का बेसबरी से इंतजार भी है बात करेंगे इस रिपोर्ट में उन उमीद्वारों की जिनके नाम बदलने की संभावनाई बनी हुई है कुछी दिनों में विधान सभा चुनाओं होने वाले हैं इसके पहले ही बिलासपूर में प्रत्याशी बदले जाने की चर्चा इन दिनों तेज हो चली है राजनीतिक जानकारों के नुसार बिजेपी 36 गड़ में कुछ नया करने का प्रयास कर रही है इसलिए केवल विनिंग केंडिडेट सी मैदान में उतारे जाएंगे ऐसे में बिलासपूर जिले को लोग सभा सीट के नुसार से देखा जाए तो यहां अलग-अलग आठ विधान सभा सीट नजर आते हैं बिजेपी चार विधान सभा शेत्र से प्रत्याशी बदल सकती है जितने वाले प्रत्याशियों की तलास बिजेपी गाइडलेंस के अनुसार लगातार कर रही है अगर आकडों पर नजर डाले तो पता चलता है कि अविभाजित मध्यप्रदेश में 1996 से 2003, 2008, 2013 तक पूर्वा मंतरी अमर अगरवाल का कबजा रहा है इतना ही नहीं अमर अगरवाल राज्चु में बड़े विभागों में मंतरी भी रहे हैं लेकिन साल 2018 में विधान सभा चुनाओ के मद्य नजर कॉंग्रिस पार्टी के पहली बार चुनाओ लड़ने वाले उमीदवार शेलस पांडे ने उन्हें भारी मतों से हरा दिया ऐसे में बहुत संभावना है कि इस बार पार्टी उन्हें टिकेट देने की बज़ाए किसी ऐसे प्रत्याशी परताओ खिल सकती है जो कॉंग्रिस विधायक शेलस पांडे की तरह ब्राम्हन वर्ग से हो और बिजेपी की विचारधारा के साथ जादा फिट बैटता हो ऐसे कुछ प्रत्याशी इस वक्त बिलासपुर विधान सभा शेत्र में काफी सक्री हैं कुछ बेहत पुराने RSS पताधिकारी भी इस सूची में सबसे आगे चल रहे हैं बिजेपी ने जिन विधान सभा में कभी अपने चहरे नहीं बदले ऐसे प्रत्याशियों की लिस्ट बेहद अक्ष्यर जनक धंग से बदले जा सकते हैं बिजेपी ने मस्तूरी से डॉक्टर कृष्ण मूर्ती बांधी को विते कई विधान सभा चुनाव में अपना प्रत्याशी बनाई रखा है और मौजूदा समय में वे मस्तूरी विधान सभा के लोगप्रिय विधायकों में से एक हैं इनके अलावा बिलहा विधान सभा शेत्र के जिताओ प्रत्याशियों में से एक बिजेपी के वरिष्ट नेता और पुर्वनेता प्रतिपक्ष धरमलाल कौशिक का नाम है कभी बिलहा विधान सबर शेतर से हार का मुह देख चुके धरम लाल कौशे कि इस वक्त BJP के विनिंग कैंडिडेट्स में से एक हो सकते हैं लेकिन फिर भी दबी जुबान पर बिलहा विधान सबर शेतर से कैंडिडेट्स बदले जाने की खबरें अभी से आने लगी है इन खबरों में कितनी सचाई है ये BJP की दूसरी लिस्ट जारी होते ही सपस्ट हो जाएगे फिलहाल BJP में इस वक्त कई तरह के आंतरिक बदलाओ देखे जा रहे हैं पहली सुची ने ही यह साबित कर दिया था कि अब BJP केवल विनिंग कैंडिडेट्स पर ही भरोसा करने वाली है ऐसे में लगातार पार्टी को जीत दिलाने वाले मुंगेली विधासबर शेत्र के विधायक पुन्नुलाल मोहले की बिते कुछ सालों में लोगप्रियता कम हुई है फिलहल पार्टी इस वक्त ऐसे किसी भी उमिद्वार को दोहरा नहीं सकती जिसकी वज़ा से उन्हें हार का सामना करना पड़े ऐसे में अपने जीते हुए प्रत्याशियों को टिकेट देने या ना देने पर शंसाय बना हुआ है वहीं उनकी बड़ती उम्र भी देकर पार्टी बदलाओ कर सकती है लेकिन मुंगेली में आयो जुद एक कारिक्रम में कॉंग्रेस के बड़े कारिक्रमों में मुख्य मंत्री के मुर्दाबाद के नारे भी लगाए गये थे लिहाजा इस वक्त कॉंग्रेस पार्टी भी मुंगेली विधासबर शेत्र में अपने विनिंग केंडिडेट को ढूनने में समय लगा रही है ऐसे में यह भी माना जा रहा है कि एक बार फिर से मुगेली विधासबर शेत्र में पूर्व मंत्री पुन्नुलाल मोहले की टिकेट बची रहे की नसर डाले लोर्मी विधान सबस्षेत्र में तो सामान्यता है यहां की वोटर पार्टी को नहीं बलकि कैंडिडेट्स देखकर वोट करते हैं ऐसे में लगातार तीन बार से ज़्यादा विधायक बन चुके धर्मजिसी जिनोंने जनता कॉंग्रेश 36 गर छोड़ कर हाली में बिजेपी का दामन थामा है उन्हें बिजेपी लोर्मी से टिकेट देने पर विचार कर सकती है अब जाहिर सी बात है कि एक बार फिर से द्धर्मजिसी को अगर लोर्मी से विधान सबस्वेटर से टिकेट दे जाथ तो भिजेपी के पुराने प्रत्याशी को टिकेट नहीं मिलेगी जनकारों की माने तो कोटा विधान सबस्षेत्र में भी बदलाओ के आसार नजर आ रहे हैं बतादें कि कोटा विधान सबस्षीट सामान्य सीट है इसमें अविभाजित मध्यप्रदेश के ब्राम्हन केंडिडेट सी जीत कराते हैं ये सीट कॉंग्रेस का माना चाता है पहली बार गैर ब्राम्हन की रूप में रेनु जोगी विधायक बनी जिन्होंने 2018 में जन्ता कॉंग्रेस 36 गड़ जॉइन किया है वहीं दो बार से OVC वर्ग की केंडिडेट को BJP ने मौका दिया और हार का मूँ देखना पड़ा इस बार पार्टी नया बदलाओ ला सकती है बिलासपूर से ये राजनेते क्विशलेशन हम तक पहुँचाई हमारे सहयोगी मनिश शरण इस रिपोर्ट में इतना ही और 36 गड़ की राजनीती से जूड़ी ऐसी ही खबर है अब आपको वाटसब पर भी मिलेंगी ऐसी खबरों को पढ़ने और देखने के लिए डिस्क्रिप्शन बॉक्स में देगया लिंक पर क्लिक करेंगे जैजुआ नमस्कार झाल झाल